आया है 8790 पर पहला टिक यानि 48 पॉइंट्स उपर निफ्टी की शुरुवात हुई है 8794 पर 8800 किसी भी समय हिट करने की तैयारी में और जो गेनर्स हैं उनको एक बाद देख लेते हैं 50 अंको से ज़्यादा की बड़त निफ्टी पर इस समय देखने को मिल रही है और इसमें सबसे अच्छी तेजी जिन स्टॉक्स पर देखने को मिल रही है निफ्टी में इसमें आईशर मोटर्स है जो की 2% उपर है ओ इनजी सी 1.5% उपर हीरो मोटर कॉप बोश 8800 हिट हुआ है अभी अभी निफ्टी ने 8800 को हिट किया है पर इसने हाई हिट किया है 8800 का बोश यस बैंक आइस बैंक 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 बरोडा स्टेट बैंक अफ इंडिया मारूती सुजूकी जी एंटर्टेंमेंट और रिलाइंस यह कुछ काउंटर्स हैं जो कि अच्छी बड़ा लेंट करें मार्केट को इस समय लेकिन जो असली तेजी है वो बाहर भी कई पॉकेट्स में है जहां पर अच्छा मूँ देखने को मिल रहा है उस पर आप नज़र रख सकते हैं चाहे वो लिकर स्टॉक्स हो यहां पर अच सबस्क्राइब करें मार्केट्स में कॉम आपर अच्छा मूँ देखने को मिल रहा है टायर इंड़स्त्री से जोड़े जो शैजे वहां पर अच्छा मूँ देखने को मिल रहा है तो यह काउंटर्स ऐसे हैं जिस पर आप नज़र रक सकते हैं लेकिन ओल्यूम थुदा और जनरेट होने दीजिये, टायर स्टॉक्स पर अच्छा मू है, and there you go, MRF 50,000 के पार, फिर से इक बार, यहाँ पर करीब देड़ परसेंट उपर, MRF यानी 736 रुपय का मू यहाँ पर देखने को मिल रहा है, तो बैतरी न्तेजी के साथ, बजार खुला है इस समय, OPEC ने जो उत अच्छा मू देखने को मिल रहा है, और एलाइंस, एक परसेंट उपर, डबल वन, जीरो थी पर, यहाँ पर, तो 8800 का लेवल, निफ्टी ने एक बार के लिए तो कम से कम पार किया है, निफ्टी बैंक में अच्छी मजबूत ही है, करीब सॉंकों की तेजी यहाँ पर 50 बैंक अगर आप इंग्रीडियन्स को देखें, उनका बिहेवियर देखिया, तो केंडरा बैंक, यहाँ पर केंडरा बैंक, PNB, SBI, B.O.B. तो पूरा कंट्रिबूशन जो है ना, वो सरकारी बैंकों का है, इस 119 अंकों के पुल बैक है, टेस्ट अप स्टेंथ होगा, इस बैक है, तो स्टेंथ बैक है, जिसट अपर इस पेस बासकेट, अपर इन दो फार्मा आपके स्की पर अपनी तीजी को और शाप करता वा, और उसके बाद अगर आप देखें, अगर आप यूबी ग्रूप के स्टॉक्स को देखें, अग्डवे होल्डिंग, यूबी यहां पर है और आगे बढ़ते वगरा देखें कुछ स्टॉक्स को देखें आप जिए सेल के बाद इसमें आप यूवी ग्रूप के स्टॉक्स को देखें में डोल होलेंग मैं इसको रिपीट नहीं करूँगा और कुछ स्टॉक्स अभी जड़ा एक बार मिट कैप के गिनर्स अब जिए आप मिट कैप में देखें कल की तीजी और कल का फुल बैक जो शुरू हुआ था ना वो मिट कैप सी शुरूआ था ओल कंटीट उपर है और इसके वाज़ार मिट कैप गिनर्स के शुरूप में कौन से स्टॉक्स शाप मूव लेके कावबार कर रहे हैं इसक्रम म अगर आप दिखें सबसे उपर मिट कैप गिनर्स पादी युनिटेक इंडियन बैंक इंडियाबल्स हाउसिंग आरगेप तो जो फिनांस स्टॉक्स हैं जो एन्वी एफसी के हैं स्टॉक्स जो ऊपर है फूचर इंटरपैसिस इंडियन बैंक रिलांस के लिए उपर है और पाव फिनांस को अपरिशन यहां पर थी नजर आ रही है संटुट एक स्टैल अभिए फिसस्ट्राइक करताव ए 957 इस सीरीज के नए हाइप डिश्टीव 9760 बैंपसिस और चैने पैट्रीक इंडियन स्टॉक्स है अच्छित इस दिखा रहे हैं एक बैदेना वॉल्यूम स इस दिखाए टॉप वॉल्यूम वाले स्टॉक्स जो की वॉल्यूम स्ट्राइक कर रहे हैं I think 794 कोटेक में तरह बैंक इसमें शायद मेरे खाल से एक ब्लॉग डिल होनी थी सोला बड़ी डिल्स हुई है तो है पसंट इक्विटी जसे कि मेंने बेर देहां पर तो अलास भी एक बड़ी से संटुफरेक्शन बन रहे है बड़ी डिफ्टी समहाँ अठाशी सो के पास थोड़ा सा ट्रेट करने में अंकमफर्टबल से में शुरुआती थोड़ा लेकिन अगर यह निकल गया 8800 के पार और एक बड़ो मार्जिन बना ले 20-25 पर वहां पर वह जरूरी है मार्केट के लिए लेकिन अब देखिए कुछ एक स्टॉक्स जहां पर अच्छा मूह है इसमें MCX है अच्छी वॉल्यूम्स के साथ यह 11% उपर जो कुमोरिटी मार्केट नो ऑप्शन्स की मन्जूरी मिली है उसका सीधा इंपक्ट एक्स पर यह 12% उपर ट्रेट करते इसमें MBL Infra आज भी शामिल है अच्छी वॉल्यूम्स के साथ खरीदार यहां पर देखने को मिली है तिलक नगर इंडस्ट्री कल के मूह के बाद आज भी अच्छी वॉल्यूम्स के साथ करीब 5% उपर यह इस समय ट्रेट करते हुए यह कुछ काउंटर्स हैं डॉनियर के ह इसमें बात की यहां पर अच्छा मो देखने को मिल रहा है यह करीब 5% उपर इस समय ट्रेट करते हुए अच्छी वॉल्यूम्स के साथ और MRF तो है ही 2% उपर 50,800 का लेवल इस समय भारत का सबसे महंगा स्टॉक MRF लेकिन वैल्यूएशन के लिहाज से अभी थोड चीपेस टायर स्टॉक आइशार मोटर्स करीब 70% उपर 26,362 का लेवल नहां पर देखने को मिल रहा है और यही इस मार्केट में आपको याद होगा है जब यह 18-19,000 पर था आइशार तब लोगों को कंसन दा कि अब तो बहुत फैक्टरिंग हो गया है अब एक साल का परफॉर्मस टायर स्टॉक आइशार में जो सेथेंबर का वालियूम है यह बीते 12 महीने का सबसे स्टॉंगेस्ट वालियूम का मन्ट तो एक कंप्लीट इक अब देखें गिर्प के साथ की उपर गया है पटासा है का यह इस ने चुआ है आशिश इस ओपनिंग पर रहा है आपके और आ जो स्टेंथ में जैसे कि जैसे टायर्स में बात करें तो मुझे लगता है अपोलो टायर्स और सीएट इन के अंदर में बहुत स्ट्रॉंग अपमू की पेक्षा की जा सकती है यहां मुझे लगता है चे साथ परसंद के अपसाइड देखने को मिल सकती है और साथी साथ मिट कैप स्पेस में मुझे लगता है में बहुत ही स्ट्रॉंग टेक्निकल पैटन बना चुका है इस पर आप नज़र रख सकते हैं लेकिन अब वह भी देख लेते हैं स्टॉक्स को जो की नए हाइपर है एक तो अब्वेसली MRF फिर से एक बार आज की बड़ी स्टोरी यह धाई परसंट उपर सूरिया रोश्नी नए हाइपर है अपलो टायर नए हाइपर अलफा जीओ नए हाइपर है जेके सिमेंट्स फेडरल बैंक यहां पर नए हाइद देखने को मिला है हाई वैल्यू स्टॉक्स में पेज इंडर्स्ट्री जाला कि मामूली से हाइपना लेकिन बना नए हाइपर है महानगर गैस इसने काफी अच् जो मू है वो लेकिन छे सो बातर पर यह है MCX 10% उपर है आइशर मोटर्स वीवी मेड लाब्स और साथ ही जी एंटर्टेन्मेंट यह हमारे एसल समू की कंपनी है एंटर्टेन्मेंट बाटकास में लेकिन इसने भी एक नया हाइप हिट किया है करीब एक परसेंट उपर तो जितने स्टॉक्स आपने बताए उसमें मैं समस्थो टायर स्टॉक्स पर ध्यान देना चाहिए इसपेशली अपोलो टायर जहां पर हमने आज ही ब्रेक आउट देखा एक जो इंपॉर्ट रेजिस्सेंस है 222 के स्टॉक ने वो ब्रेक की है तो यहाँ पर खरीदारी करें 216 के स्टॉप लॉस रखें आपके टार्गेट 235 के आसपास रहेंगे और दूसरे स्टॉक मैं समस्थो कोटक महिंद्रा बैंक पर जरूर ध्यान ने क्योंकि देखें हमने करेक्शन देखा था पिछले करीब 2-3 हफते में और पचास जिनों के मौनिंग एवरेज पे चलिए अब थोड़ा से और जड़ा सरप्राइस पैकिजिस को देख लेते हैं वो जो तुड़े स्ट्रेड को एक बार देख लेता है थिंक वो आज जो रेक्मेंट किया थर्टी फाइफ फॉर्टी फटी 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 फाइफ गराब दिखाऊंगा यहां पर टीवे शिकर क महीने जिकर किया एक और कंपनी देखें डी एस पी सी यह श्री ग्रूप के कर आप देखें कंपनी है और आपके स्कीन पर यहां पैच्छी थी यहां पर यह पावर कारूबार में है उसके बाद और मंधना इंड़स्ट्री इस थर्टी सिक्स सिक्स्टी फाइफ पर ऑटो इंडस्ट्री यह भी अब है चल रहा है लगपख साठेव पर संट ऊ-पर है और आप देखें ऑन्ट इंडस्ट्री के बाद को यह तिलिक नगर इंडस्ट्री इंड़स्ट्री के पर याद रखिए यह जा से ऑलमुस्स दौर के हाई पर है जैसे कि मैं पड़सों जिकर यह और आप दखिए मनाली पेट्रो – करीफ 34-40 पर छोट सॉसी ऐड़ेगरी में यह भी अप दखिए मनाली पेट्रो का जरार प्रीज स्चप्राट फार करेंगे प्र हणे छाउँगा इसका वीक्ली चार्ट इए प्रीज एक पर आशिश मनाली पेट्रो 34-30 ये बार-बार अटेम्ट कर रहा है ये जो स्लोपिंग डॉन्वर्ड चैनल जो है न वो हल्की सी लगभग-लगभग 2015-16 की उसके हाइस को रिविजिर करने की 36-35, 36-50 आपको लगता है इसमें एक 36 के उपर एक सबस्टेंचल मूव होगा जी है बिल्कुल विरे अंदर देखे एक तो बहुत ही स्ट्रॉंग ट्राइंगल पैटर्न बना हुआ है और हम देख रहे हैं वॉल्यूम्स अप्टिक के अंदर में बढ़ते हो नजर आ रहे हैं तो जैसी 36-37 के लेविल्स क्रॉस होंगे तो एक मेजर ब्रेक आउट होगा ज के बाद ही लॉंग पॉजिशन इसमें बनेंगे हैं इस बीच चलिए कुछ और स्टॉक्स को देख लेते हैं जहां पर अच्छे संकीत हिस्सा में देखने को मिल रहे हैं आज और रुजान अच्छा है मार्केट में और टुडेज ट्रेड एक बार नजर डाल देते हैं इस 18% उपर 16-17% का मुव अभी बना हुआ है 35-40 का लेवल इस बाज बाजार खुलने से पहले हमने आपको यह संकेत दिये थे कि आप इस पर नजर रख सकते हैं और यह आज के लिए बहुत अच्छा इंट्राडे ट्रेड आपके लिए साबित हो सकता है सो देर यूगो इंट् देखिए अगर मेरा टाइम फ्रेम थोड़ा सा बड़ा है तो मैं गिरावट पर खरीदारी करूंगा डिफिर्टली चार्ज बहतरी लगते हैं और मैं समझतों कि कम से कम आप अपने टार्गेट 15-50 और 1600 के लग सकते हैं अगर आपका टाइम फ्रेम 3-4 मन्स का है तो पर यह पर खरीदारी नहीं करेंगे एक बड़ा मुव हम पिछले चारपा स्टेटिंग सेशन में देख चुके हैं तो गिरावट पर खरीदारी करें करें करीब 1260 और 1200 में तब आप अपना स्टॉप लॉस करीब करीब 1080 के नीचे लगा है चलिए कुछ और स्टॉक्स को देखते ह जिन में अच्छी देजी अब में चलता हूँ एक एक करके स्टॉक्स पिक कर मशूर करता हूँ पहला है अबन आफशो 211 के स्टर पे 3.5% उपर है लेकिन अबन आफशो के बाद इससे बात पहुत हो चुके इसको स्किप करता हूँ बाल कृष्ण इंडस्ट्री इस करीब 5 5% उपर ये काफी चल चुका है और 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 मूव ड्यू नज़र आ रहे हैं जहांपे लेट्स टेक बिरला कॉर्प 733 के स्टर पे अल्मोस्ट आप देखिए कि जुलाई में करीब करीब जून जुलाई में इसमें 500-600 की रेंज में ब्रिक आउट आए था उसके बाद से क्य अगर आप देखें मूव आया है अच्छी तेजी यहां पर भी है उसके बाद और कुछ स्टॉक्स बीपी सेल इंटरस्टिंगली अगर आप देखें कूर्ट की बढ़ने की अगर आप देखें आशंकाओं की बीच में भी हरे निशान में है तो यह और परफॉर्म करता बा आशीश में एक चीज़ आप से पुछू बीपी सेल एचपी सेल आईयो सी सबस्यादा रूलोवर्स लेके खड़े थे स्टॉक्चरली काफी स्टॉंग भी लग रहे थे यह कुरूड का चलना आए थिंग इनके ले अच्छी कहानी नहीं है यह लेकिन फिर भी यह चल रहे ह क्या एग्जेक्ली आप इन में लॉंग्स अभी भी होल्ड करेंगे या फिर अपने लॉंग्स को ट्रिम करने की कोशिश करेंगे आप देखिए विरंद्र टेक्निकली तो अभी तक कोई वीक्नेस का साइन नहीं आया है और मुझे लगता है जब तक के क्लियर एक रिवर्सल नहीं देखे तब तक के बिल्कुल ट्रेंड को राइट करना ही एक सही एडवाईज होगी मेरा मानना है कि बीपी से एल आयो सी इन की बड़त और देखने को मिल सकती है खासतर पर बीपी से की बात करें तो मुझे लगता है सिक्स फिफ्टी सिक्सिक्स्टी के टागेट इसके अंदर में देखने को मिल सकते हैं इस बीच चलिए जहां पर कॉंस्टेंटली अच्छा मू है अच्छी वॉल्यूम्स के साथ इ काउंटर है जहां पर अच्छा मू परसंटेज में अगर हम देखने को मिला है अल्मस्ट 19 परसंट उपर है जी टी एल इस काउंटर पर भी करीब 18 परसंट का मू इस समय देखने को मिल रहा है टी बेस्टी चक्रा तो है ही होल्ड करते हुए हैल लग पर पे पेट्रोन पाँच परसेंट उपर रेफेक्स के काउंटर पर पाँच परसेंट का मुह लेकिन वॉल्म इतनी खास नहीं है और एंबेल इंफरा करीब पाँच परसेंट उपर लेकिन जो लेकर स्टॉक्स हैं उसका मुह जिस तरह से कॉंस्टेंटली अपड मुह दे रहा है I think यहां पर अभी भी कुछ स्टीम बचा हो सकता है सुनील आप जनरली यह जो सीजन होता है आप दीवाली से लेकर न्यू यहर तक उसमें वैसे भी इस स्टॉक्स रिमेन इन हाई स्पिरिट्स क्या करेंगे आप यहां सी देखिए इन में नो डाउट रिसेंट पास्ट में काफी एक अच्छा मुव आया बर जो लाजस्ट प्लेयर है युनाइटेड स्पिरिट अभी वह नीचे बॉटम की हो रही है और मार्जिनल अप्टिक दिखाई दिया है अगर किसी को लॉंग टर्म इन्वेस्ट करना ह वित वन येर व्यू तो मुझे लगता है कि उनाइटेड स्पिरिट के प्राइसे अभी काफी अट्रेक्टिव लेवल पे यहां से डाउंसेड रिस्क इस लिमिटेड वेरिस अपसाइड जैसी वॉल्यूम रिवाइवल हमें दिखाई देगा अच्छा उसके इसाब सी यह स्टॉक्स में पर्फॉर्मेंस आने लगेगी तो युनाइटेड स्पिरिट अगर एक साल की व्यू के लिए लियना चाहिए तो इस स्टॉक को करिदा जा सकता है इस बिच आप देखिए आई आर्बी इंफ्रा ये गर आप देखें स्ट्राइक करता है इस दौर का सुनिल बहुत पक्शूर के आप इस काईकर में शामिल हुए सिभी स्टॉक्स को इंडिसिस पर आ रहा है आपने मैं आई याव इंफ्रा को आशिश तीन चाहिए इन से मानस इंपेक्ट आपसे पूछू रहा तीन चाहिए त्रेक कर रहा हूं इसको मैं यह थोड़ा सा घबरार है तू सिक्स्टी सिक्स फॉर्टी की रेंज में जो कि इसकी आल्मॉस्ट तीन साल की पॉने तीन साल की फॉलिंग प्राइस सेनल का हाई है कैसे अप्रोच करेंगा आप इस स्टॉक को आपको लगता है कि तू सिक्स्टी सिक्स के बाद यह 25-30 रुपर का सब्सेंशल मूव देखी यह सही है कि 265 पे थोड़ा रेजिस्टन स्टॉक फेस कर रहा है बट पैटन इतना स्टॉंग है कि मैं समझतो थोड़ा टाइम स्पेंट करने के बाद हमें ब्रेक आउट जरूर देखने को मिलेगा और अगर 265 के लिवल ब्रेक होते तो आप चो नया टार्गेट है वो 285 के आसपास सेट कर सकते हैं तो मैं तो समझता हूं कि बिलकुल या तो आपको एक ब्रेक आउट करने तो 265 के उपर करें अधरवाइस मैं करेंट लिवल पर इतना स्टॉंग पैटन देखने के बाद मैं नहीं समझता है इंतिजार करना चाहिए बेतर रहेगा कि आप करेंट लिवल पर बाई करिए अभी फिलाल के लिए स्टॉप लॉज 248 के नीचे रख्यों जब आप 265 के उपर निकल जाए तो अपने स्टॉप लॉज रिवाइस करके 255 कर लें